हाँ तो हेलो बच्चो आपका एक बार फिर से स्वागत है मेरे अपने यूटूब चैनल पे तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं animals on the basis of their eating habits कहने का मतलब है हम लोग अलग-अलग तरह के जानवरों के बारे में जानेंगे उनके भोजन करने के आधार पे तो mainly three taps होते हैं on the basis of eating जिन में से आपका first है harbivores, second है carnivores और third है आपका omnivores अब इन तीनों को हम लोग एक अक करके बारी किसे detail में जानेंगे आकर ये होते क्या है किसे कहते हैं हम लोग ठीक है तो आईए सुरवात करते हैं first है आपका carnivores तो आईए देखते हैं कि आकर carnivores किसे कहते हैं तो carnivores are animals that eat only flesh of the other animals are called carnivores animals कहने का मतलब है carnivores वैसे जानवरों को कहते हैं जो केवल और केवल दूसरे जानवरों को क्या खाए flesh खाए मांस खाए उसे क्या बोलते हैं हम लोग carnivores animals कहते हैं ठीक है तो आईए अब कुछ हम लोग carnivores animals के नाम देखते हैं तो first है आपका lion ठीक है second है आपका tiger ठीक है third है आपका wolf ये भी क्या है carnivores ये सारे के सारे क्या है carnivores animals है ठीक है अब next है आपका second है आपका herbivores आखिर herbivores किसे कहते हैं ठीक है तो आएए देखते है herbivores are animals that eat only plants and products obtained from plants are called herbivores animals कहने का मतलब है herbivores वैसे animals को कहते हैं जो plant और plant से मिलने वाली चीजों को खाए ठीक है तो उसे हम लोग क्या बोलते है herbivores animals कहते हैं ठीक है आएए अब कुछ herbivores animals के नाम देखते हैं जैसे आपका पहला है cow ये क्या है herbivores animals है ठीक है second है आपका horse ये भी एक क्या है herbivores animals है next है आपका got ये भी क्या है herbivores animals है अब हम लोग last जानेंगे Omnivorous Animal आखिर Omnivorous किसे कहते हैं तो आएए देखते हैं किसे कहते हैं Omnivorous ठीक है Omnivorous are animals that eat both plants and flesh of other animals are called Omnivorous animals कहने का मतलब है Omnivorous वैसे animals को कहते हैं जो कि प्लांट से मिलने वाले चीजों को भी खाए, प्लांट को भी खाए और साथ ही साथ दूसरे जानवरों को flesh को भी खाए मांस को भी खाए उसे क्या बोलते है Omnivorous animals जैसे आपका fox हो गया और भी है जैसे आपका bear हो गया यह भी क्या है Omnivorous क्या है एनिमल्स है ठीक है